नमस्कार दोस्तों, Gurukul Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए जीके की चैलेंजिंग सीरीज का पार्ट नंबर 11 लेकर आ गए हैं। याद रखना, इस टेस्ट में आपको टॉप 40 क्वेश्चंस मिलेंगे जो बार बार एग्जाम से पूछे जाते हैं। अगर आप लोग अपने एग्जाम की तैयारी को सच्चे मन से और सीरियस होकर आगे बढ़ा रहे हैं तो आप लोग यहाँ से 40 क्वेश्चन में से 25 क्वेश्चन का आंसर देकर बताइए, तभी मानेंगे कि आप लोग सच्चे मन से और सीरियस होकर तैयारी कर रहे हैं, वरना आप लोग टाइम पास करते हैं, अपने कीमती समय को बर्बाद करते हैं। तो फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है, प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जोड़े ताकि जो भी आपके डाउट हैं साथ में ही क्लियर होते चले जाए। और फ्रेंड्स अंत में बताएं कितने क्वेश्चन आपने अटेंड किए, कितने क्वेश्चन आपने सही किए। अगर आपको वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करें। तो फ्रेंड्स चलेगा क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। देखिए हमारा पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति के रूप में सबसे छोटा कार्यकाल किनका रहा? जल्दी से आंसर देंगे, 5 सेकंड का आपको वक्त मिलता है। जी हाँ, राष्ट्रपति के रूप में सबसे छोटा कार्यकाल किनका रहा? जाकिर हुसैन का। किनका? जाकिर हुसैन का, यानी सी रहेगा राइट आंसर जाकिर हुसैन। वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति कौन है? प्लीज प्रत्येक प्रत्येक जी फ्रेंड्स, प्रत्येक स्टूडेंट से रिक्वेस्ट है, इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है कि वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति कौन है। चलेगा देखिए नेक्स्ट, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? बताएंगे जल्दी से कौन था भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? विलियम बेंटिक। विलियम बेंटिक, यानी ए होगा जी राइट आंसर विलियम बेंटिक। ठीक है, चलेगा देखिए नेक्स्ट, भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? अंतिम गवर्नर जनरल कौन था भारत का? लॉर्ड कैनिंग। कौन था जी? लॉर्ड कैनिंग, यानी बी होगा राइट आंसर लॉर्ड कैनिंग। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? बताएंगे फटाफट कौन था जी? कौन? लॉर्ड माउंटबेटन था। स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल, यानी सी होगा राइट आंसर लॉर्ड माउंटबेटन। देखिए नेक्स्ट, स्वतंत्र भारत का प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल वायसराय कौन था? कौन था? सी राजगोपालाचारी, यानी डी हो जाएगा राइट आंसर सी राजगोपालाचारी। चलेगा देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का प्रथम वायसराय कौन था? प्रथम वायसराय कौन था भारत का? कौन था? लॉर्ड कैनिंग था भारत का प्रथम वायसराय, बी होगा राइट आंसर लॉर्ड कैनिंग। देखिए नेक्स्ट है, भारत का अंतिम वायसराय कौन था?
अंतिम वायसराय कौन था? लॉर्ड माउंटबेटन था भारत का अंतिम वायसराय। ऑप्शन सी होगा जी राइट आंसर, लॉर्ड माउंटबेटन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इंडिया गेट की नींव ब्रिटिश सरकार ने कब रखी थी? इंडिया गेट की नींव ब्रिटिश सरकार ने कब रखी थी? कब रखी थी? 1921 में रखी थी, 1921 में रखी थी इंडिया गेट की नींव ब्रिटिश सरकार ने। बी रहेगा राइट आंसर 1921। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इंडिया गेट के बीच में अमर जवान ज्योति को कब स्थापित किया गया? कब किया गया था? 1971 में स्थापित किया गया था इंडिया गेट के बीच में अमर जवान ज्योति को। ऑप्शन नंबर सी होगा राइट आंसर 1971। देखिए नेक्स्ट है, संसद भवन की नींव पहली बार कब रखी गई? संसद भवन की नींव पहली बार कब रखी गई? 1921 में रखी गई थी। ऑप्शन नंबर सी होगा राइट आंसर 1921। देखिए नेक्स्ट है, संसद भवन का विधिवत उद्घाटन कब किया गया? कब किया गया? 18 जनवरी उन्नीस सौ सत्ताईस को किया गया था संसद भवन का विधिवत उद्घाटन। ऑप्शन बी होगा राइट आंसर 18 जनवरी उन्नीस सौ सत्ताईस। देखिए नेक्स्ट, संसद भवन का विधिवत उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? बताएंगे फटाफट, मोस्ट वीआई क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में आता है। संसद भवन का विधिवत उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? किसके द्वारा किया गया जी? लॉर्ड इरविन के द्वारा किया गया, यानी ए होगा राइट आंसर लॉर्ड इरविन, याद रखना ए होगा जी राइट आंसर। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष किया गया? भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष किया गया? किस वर्ष? 1956 में, 1956 में किया गया था जी। भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन भी रहेगा राइट आंसर 1956। देखिए नेक्स्ट है, संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार किसको है? अंतिम अधिकार किसको है? सर्वोच्च न्यायालय को है जी संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार। डी होगा राइट आंसर सर्वोच्च न्यायालय। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिग्नाइट को कौन सा कोयला कहा जाता है? लिग्नाइट को कौन सा कोयला कहा जाता है जी? भूरा कोयला कहते हैं लिग्नाइट को। लिग्नाइट को कौन सा कोयला कहा जाता है? भूरा कोयला कहते हैं। सी होगा जी राइट आंसर भूरा कोयला। देखिए नेक्स्ट, कौन सा विटामिन किसी भी मांसाहारी भोजन में नहीं पाया जाता है? कौन सा विटामिन नहीं पाया जाता है किसी भी मांसाहारी भोजन में? विटामिन सी नहीं होता है। बी रहेगा राइट आंसर। विटामिन सी किसमें होता है? आंवला में सबसे प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। विटामिन सी का केमिकल नेम एस्कॉर्बिक अम्ल होता है। विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? स्कर्वी रोग होता है। ये दांत और मसूड़ों का रोग है। चलेगा देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में न्यूनतम मजदूरी अधिनियम पहली बार किस वर्ष स्वीकृत हुआ?
किस वर्ष किस वर्ष हुआ था? 1948 में, 1948 में पहली बार स्वीकृत हुआ था न्यूनतम मजदूरी अधिनियम 1948। सी रहेगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट है, सेफ्टी लैंप का आविष्कार किसने किया? किसने किया जी सेफ्टी लैंप का आविष्कार? किसने? हम्फ्री डेवी ने किया था जी सेफ्टी लैंप का आविष्कार। ए होगा राइट आंसर हम्फ्री डेवी। देखिए नेक्स्ट, गैलेना किसका अयस्क है? बताएंगे फटाफट किसका अयस्क है गैलेना? किसका? सीसा का अयस्क है। ऑप्शन बी होगा जी राइट आंसर। गैलेना किसका अयस्क है? सीसा का अयस्क है। बी होगा जी राइट आंसर सीसा। देखिए नेक्स्ट है, शहीद दिवस किस दिन मनाया जाता है? किस दिन मनाया जाता है शहीद दिवस? किस दिन? 30 जनवरी को मनाया जाता है शहीद दिवस। ऑप्शन सी होगा जी राइट आंसर 30 जनवरी। चलेगा देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान पूर्णतः कब लागू हुआ? अगर आपने फ्रेंड्स अगर आपने फ्रेंड्स अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर देंगे ताकि कुछ लोग और यहाँ आएँ और अपने एग्जाम की तैयारी को अच्छे से आगे बढ़ा लें। तो क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान पूर्णतः कब लागू हुआ? कब लागू हुआ? 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ, यानी डी होगा जी राइट आंसर 26 जनवरी 1950। देखिए नेक्स्ट, आगरा शहर की स्थापना किसने की थी? जल्दी से बताएंगे किसने की थी आगरा शहर की स्थापना? किसने? सिकंदर लोदी ने की थी जी आगरा शहर की स्थापना, यानी ऑप्शन बी होगा राइट आंसर। आगरा शहर की स्थापना किसने की थी? सिकंदर लोदी ने। बी हो जाएगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट है, बंगाल के विभाजन को कब निरस्त किया गया? बंगाल के विभाजन को कब निरस्त किया गया? कब किया गया था जी? 1911 में, 1911 में निरस्त किया गया था बंगाल के विभाजन को। सी हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है, चलेगा देखिए नेक्स्ट, महात्मा गांधी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सदस्यता से कब त्यागपत्र दे दिया था? कब दिया? जल्दी से बताएंगे आप लोग। बहुत अच्छी तैयारी है, जल्दी से आंसर देंगे आप लोग। जी हाँ, महात्मा गांधी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सदस्यता से कब त्यागपत्र दिया था? तो ये दिया था 1934 में। डी होगा राइट आंसर 1934। नेक्स्ट है, हैजा रोग किसके संक्रमण से होता है? बताएंगे फटाफट किसके संक्रमण से होता है जी हैजा रोग? किसके संक्रमण से होता है? जीवाणु के संक्रमण से होता है जी हैजा रोग, यानी ए होगा राइट आंसर, जीवाणु के संक्रमण से होता है हैजा रोग। ठीक है, देखिएगा नेक्स्ट, तुंगभद्रा किसकी सहायक नदी है?
तुंगभद्रा किसकी सहायक नदी है? किसकी? कृष्णा की है। बी ऑप्शन होगा जी राइट आंसर कृष्णा। तुंगभद्रा किसकी सहायक नदी है? कृष्णा की है, तो बी रहेगा राइट आंसर कृष्णा। देखिए नेक्स्ट, प्राचीन काल में अवंती की राजधानी कहाँ थी? बताएंगे फटाफट कहाँ थी? प्राचीन काल में अवंती की राजधानी कहाँ थी जी? उज्जैन में थी। प्राचीन काल में अवंती की राजधानी कहाँ? उज्जैन में, यानी डी हो जाएगा जी राइट आंसर उज्जैन। देखिए नेक्स्ट है, कलिंग का महान शासक कौन था? कलिंग का महान शासक कौन था जी फ्रेंड्स? कौन था? खारवेल था कलिंग का महान शासक, यानी ए होगा राइट आंसर। खारवेल था कलिंग का महान शासक, ए रहेगा राइट आंसर। देखिएगा नेक्स्ट, ब्राह्मी लिपि को स्पष्ट पढ़ने का श्रेय किसको जाता है? ब्राह्मी लिपि को स्पष्ट पढ़ने का श्रेय किसको जाता है? जेम्स प्रिंसेप को जाता है। जेम्स प्रिंसेप को, यानी सी होगा राइट आंसर जेम्स प्रिंसेप। ठीक है, नेक्स्ट है, मंदिरों की किस शैली को नागर शैली के नाम से जाना जाता है? बताएंगे फटाफट किस शैली को नागर शैली के नाम से जाना जाता है? किसको फ्रेंड्स? उत्तरी शैली को नागर शैली के नाम से जाना जाता है। ठीक है ना, मंदिरों की उत्तरी शैली को नागर शैली के नाम से जानते हैं, ए होगा राइट आंसर। चलेगा देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, महाबलीपुरम स्थित एकाश्मक रथों का निर्माण किसने किया? मोस्ट वीआई क्वेश्चन बताएंगे जल्दी से। महाबलीपुरम स्थित एकाश्मक रथों का निर्माण किसने किया? तो ये क्या था? नरसिंह वर्मन प्रथम ने, यानी डी होगा जी राइट आंसर। किसने किया था? नरसिंह वर्मन प्रथम ने किया था। डी होगा जी राइट आंसर नरसिंह वर्मन प्रथम। देखिए नेक्स्ट है, राजस्व सुधारों को सर्वप्रथम किसने चलाया था? राजस्व सुधारों को सर्वप्रथम किसने चलाया था? अलाउद्दीन खिलजी ने चलाया था, यानी बी हो जाएगा जी राइट आंसर अलाउद्दीन खिलजी, याद रखना। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवरोज पर्व को किसने प्रारंभ किया था? मोस्ट वीआई क्वेश्चन बताएंगे। नवरोज पर्व को किसने प्रारंभ किया था? किसने? बलबन ने किया था जी, यानी सी होगा राइट आंसर बलबन। ठीक है, देखिएगा नेक्स्ट, बुलंद दरवाजा को किसने बनवाया था? जल्दी से बताएंगे फ्रेंड्स किसने बनवाया था बुलंद दरवाजा को? जल्दी से आंसर देंगे जी, बहुत बार एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है। बुलंद दरवाजा को बनवाया था फ्रेंड्स अकबर ने। किसने? अकबर ने बनवाया था बुलंद दरवाजा को, यानी ए होगा जी राइट आंसर। चलेगा फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, चलेगा देखिए। देखिए दीन ए इलाही धर्म को अकबर ने कब चलाया था? बताएंगे फटाफट कब चलाया था जल्दी से।
कब चलाया था? 1582 में, पंद्रह सौ बयासी में दीन ए इलाही धर्म को अकबर ने चलाया था। कब चलाया था? पंद्रह सौ बयासी में, 1582 में। ठीक है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, तंबाकू की खेती किसके शासनकाल में प्रारंभ हुई थी? किसके शासनकाल में प्रारंभ हुई थी तंबाकू की खेती? जल्दी से आंसर देंगे आप लोग। किसके शासनकाल में प्रारंभ हुई थी फ्रेंड्स? अकबर के शासनकाल में तंबाकू की खेती प्रारंभ हुई थी, यानी ए होगा राइट आंसर अकबर। किसके शासनकाल में? अकबर के शासनकाल में। देखिए नेक्स्ट है, अकबर का राजस्व मंत्री कौन था? बताएंगे फटाफट कौन था अकबर का राजस्व मंत्री। फ्रेंड्स ये टेस्ट रोज होता है, ये स्पेशल सीरीज है, कम से कम आपको 100 टेस्ट यहाँ प्रोवाइड करवाने वाले हैं इस सीरीज में। ये ग्यारहवां पार्ट है, तो अभी शुरुआत हुई फ्रेंड्स सीरीज, तो इसको आप लोग अंत तक जरूर देखें ताकि आपको अच्छे से फायदा मिले। वही क्वेश्चन यहाँ करवाएंगे जो बार बार क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, एक्स्ट्रा क्वेश्चन यहाँ नहीं करवाने वाले हैं। ठीक है, देखिए अकबर का राजस्व मंत्री कौन था? टोडरमल था जी। अकबर का राजस्व मंत्री कौन था? टोडरमल, यानी ए होगा जी राइट आंसर। अकबर का राजस्व मंत्री कौन था? टोडरमल था। ए होगा राइट आंसर टोडरमल। ठीक है, देखिए नेक्स्ट है, ख्वाजा मोइनुद्दीन, मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ स्थित है? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ स्थित है? कहाँ? अजमेर में स्थित है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह। ऑप्शन डी होगा राइट आंसर अजमेर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, जंतर मंतर का निर्माण किसने करवाया था? मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है, बहुत बड़े एग्जाम में आता है। जंतर मंतर का निर्माण किसने करवाया था? किसने? जयसिंह ने करवाया था जंतर मंतर का निर्माण। ऑप्शन सी होगा जी राइट आंसर। किसने करवाया था जंतर मंतर का निर्माण? जयसिंह ने करवाया था। ठीक, ठीक है, चलेगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिण भारत से उत्तर भारत तक भक्ति आंदोलन को किसने चलाया? दक्षिण भारत से उत्तर भारत तक भक्ति आंदोलन को किसने चलाया? किसने चलाया? रामानंद ने चलाया था। ऑप्शन बी होगा जी राइट आंसर रामानंद। याद रखना, दक्षिण भारत से उत्तर भारत तक भक्ति आंदोलन को चलाया था रामानंद ने। ऑप्शन बी रहेगा जी यहाँ पर राइट आंसर। तो फ्रेंड्स ये थे आज के हमारे क्वेश्चंस जो अभी कंप्लीट हो गए हैं। अगर कोई डाउट है शेयर कीजिएगा, सभी के डाउट्स अगले पार्ट में क्लियर किए जाएंगे। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करेंगे। जो लोग पहली बार यहाँ आए हैं जल्दी से आप लोग फटाफट चैनल सब्सक्राइब करेंगे, साथ में बेल आइकन पर भी क्लिक करेंगे। तो फ्रेंड्स चलेगा, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।